आप लोग आशा करते हैं आप लोग सभी लोग ठीक होंगे। चलिए, जो सत्रह दिसंबर को एग्ज़ाम हुआ है एसआई का, उसका कट ऑफ एनालिसिस करेंगे। कट ऑफ एनालिसिस करने से पहले पिछले बस का जो पीटी का कट ऑफ गया है उसका और इस बार का कंपेयर करेंगे क्या जाएगा। चलिए देखते हैं। चलिए, पिछले बार वैकेंसी कितनी थी? बाईस सौ तेरह। पिछले बार वैकेंसी कितनी थी? बाईस सौ तेरह। इस बार वैकेंसी कितना है? इस बार वैकेंसी है बारह सौ पचहत्तर। कितना है इस बार? बारह सौ पचहत्तर। सीधे क्या हो गया है? फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट हो गया है। ठीक है, इस बात को भी ध्यान में रखना है। ठीक है, और पिछले बार की तुलना में इस बार जो क्वेश्चन था वो आसान था, पिछली बार की तुलना में बता दे रहे हैं, इसलिए कट ऑफ फैक्टर करता है इस सब पर भी। चलिए कंपेयर करते हैं। चलिए देखिए, पिछले बार कट ऑफ गया था मार्क्स में एक सौ तेईस जनरल का, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का कितना गया था देखिए, एक सौ चौदह पॉइंट टू, एक सौ सोलह पॉइंट फोर, एक सौ तेरह पॉइंट टू, एक सौ एक पॉइंट जीरो, एक सौ दस पॉइंट आठ, ठीक है, ये मार्क्स है। और बता दे रहे हैं। और क्वेश्चन देखा जाए तो इकसठ पॉइंट फाइव जनरल का गया है और ई डब्ल्यू एस को संतावन, इकसठ पॉइंट फाइव बासठ मानिए, ठीक है। पिछले बार गया था वैकेंसी जबकि कितना था? बाईस सौ तेरह। और इस बार कट ऑफ कितना जाएगा इसको ध्यान में रखते हुए इस बार कम से कम आठ से दस मार्क्स बढ़ेगा, ठीक है। आठ से दस मार्क फीमेल का पिछले बार का कट ऑफ देखिए, क्वेश्चन अड़तालीस पॉइंट फोर यानी छियानवे नंबर सही हुआ है तो हुआ है सही, यानी उनचास क्वेश्चन लगभग मान के चलिए। ई डब्ल्यू एस का चालीस, एस सी का हूबहू गया है। यही ध्यान में रखते हुए चलिए इस बार का कट ऑफ क्या जाएगा देखते हैं। देखिए फाइनली इस बार का कट ऑफ ये जाएगा, जनरल का सेवेंटी के आसपास रहेगा, क्योंकि इस बार वैकेंसी भी है कम है, बारह सौ पचहत्तर है, तो रिजल्ट कितना देगा? पच्चीस हज़ार के आसपास देगा, ठीक है। रिजल्ट कितना देगा? पच्चीस हज़ार के आसपास देगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, जनरल का सेवेंटी के आसपास रहेगा, ये हंड्रेड परसेंट मेरा सिक्योर और दावा जो भी बोलिए है। Seventy seventy two E W S का ये क्वेश्चन बता रहा है, मार्क्स नहीं बता रहे हैं। छियासठ से अड़सठ, बी सी का पैंसठ से उनहत्तर के बीच में। जनरल I W S ध्यान दे लेंगे, देख रहे हैं।
ईबीसी का बासठ से छियासठ के बीच में, एससी का छप्पन से साठ, एसटी का थोड़ा ज़्यादा जाता है क्योंकि इसका सीट कम होता है साठ से तिरसठ, ठीक है। यानी आप मार्क्स में 140 मार्क्स प्लस लाएंगे तो आपका रिजल्ट जनरल में हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस में एक सौ अड़तीस। चलिए महिला, महिला का छप्पन से साठ क्वेश्चन सही होगा, जनरल में तो हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस में बावन से पचपन, बीसी में एक सौ इक्यावन से पचपन क्वेश्चन, ईबीसी में पचास से तिरपन के बीच में, और एससी में तैंतालीस प्लस, एसटी में फोर्टी फाइव प्लस। इतना कट ऑफ आ रहा है, एक बार और ध्यान से देख ले तो आपका क्लियर सेफ जोन में है, ठीक है। और अभी से क्या हो जाइए, अभी से मेंस में लग जाइए कि ये नहीं कि रिजल्ट आएगा तब, तब नहीं काम चलेगा, अभी से लग जाइए मेंस के लिए, रेडी हो जाइए। और हम एक मंडे को, मंडे से बैच चला रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, उससे जुड़िए। इस नंबर पे आप लोग मैसेज कीजिए six two zero four zero six nine four one two, only message कीजिए, मैसेज कीजिए कि हमको मेंस का तैयारी करना है, नाम लिखिए और इस ग्रुप में ऐड हो जाइए। मंडे से उसमें होमवर्क दिया जाएगा, एच डब्ल्यू चलेगा और पर डे पचास क्वेश्चन का एक टेस्ट सीरीज चालू होगा, पर डे फिफ्टी क्वेश्चन जो मेंस के सिलेबस को फॉलो करते हुए होगा, ठीक है। एक बार और कट ऑफ देख लीजिए, हंड्रेड परसेंट बता रहे हैं, हंड्रेड परसेंट ये कट ऑफ जाएगा। इसमें एक बात बता दें, इसमें प्लस टू या माइनस टू हो सकता है, ठीक है। इसमें प्लस टू या माइनस टू हो सकता है, इससे ज़्यादा या कम बेस नहीं होगा, ठीक है ना। कम होने के चांस बहुत कम है, बता दे रहे हैं। और सोच रहे हैं कम हो जाएगा, कम नहीं होगा, ये ध्यान में रखना है, क्योंकि पिछले बार बाईस सौ तेरह था, क्वेश्चन भी आसान था, इस बार बारह सौ पचहत्तर सीधे, इसलिए कट ऑफ आठ दस क्वेश्चन तो ज़रूर बढ़ना चाहिए, पाँच क्वेश्चन ज़रूर बढ़ेगा, पाँच दूना दस नंबर यानी बढ़ेगा। तो पिछले बार जनरल कट ऑफ कितना गया था, बासठ, ठीक है, क्वेश्चन। तो इस बार सत्तर क्वेश्चन आराम से जाएगा, आठ क्वेश्चन तो ज़रूर बढ़ेगा, ठीक है। इसलिए ये एकदम सिक्योर है, इतना जाएगा। अच्छा से तैयारी कीजिए, ग्रुप में जुड़िए मंडे से। एक बार और नंबर बता दे रहे हैं, six two zero four zero six nine four one two, message कीजिए और ग्रुप में जुड़िए, फ्री में तैयारी होगा। सबको ऑल द बेस्ट. अच्छा से देख लीजिए एक बार, ये ये सभी देख लीजिए कट ऑफ क्या क्या जा रहा है, यही जाएगा। चलिए, जय हिंद, जय भारत।